नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है JASPAL SINGH और स्वागत है आपका TRUCKGYAAN के एक नए वीडियो के साथ। तो आज यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कमर्शियल व्हीकल में यहाँ पर COLD STORAGE BUSSINESS के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूँ जिसमें हम बजट, सबसे पहले क्या होता है जब हम गाड़ी खरीदते हैं तो एक बजट कंसीडरेशन कर लेते हैं कि भैया हमारी ये गाड़ी है। जैसे आप देख रहे हो सोलह चक्का गाड़ी है, ये गाड़ी आज के समय में डिस्काउंट निकाल कर ये गाड़ी छियालीस लाख रुपए के आसपास ये गाड़ी आ रही है। अगर यहाँ पर मैं डाउन पेमेंट, अगर मैं सात से आठ लाख रुपए डाउन पेमेंट करता हूँ तो मेरी जो किश्त आती है, जो इंस्टॉलमेंट आती है, वो तकरीबन पाँच सालों के लिए नब्बे हज़ार पर मंथ के लिए आ जाती है। ये पहले जैसे वो रोड प्राइस हो गया, डाउन पेमेंट हो गई, इंटरेस्ट रेट्स हो गया, ई एम आईज, ये सारी यहाँ पर पहले कैलकुलेट की जाती है। ये सारी कैलकुलेट करने के बाद ही हम अप फ्रंट कॉस्ट है या फंक्शनल कॉस्ट है कि अपना कमर्शियल व्हीकल कितना चीपर पड़ेगा या कितना ज़्यादा महंगा पड़ रहा है, वो सारे यहाँ पर हम एक बजट कंसीडर कर लेते हैं। सर्विस कितनी महंगी है, बाद में मेंटेनेंस चार्जेस क्या हैं, वारंटी पीरियड गाड़ी का, जैसे टाटा की वारंटी पीरियड बहुत ज़्यादा अच्छी है। बात करें यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट की, अगर पेलोड एंड स्टोरेज कैपेसिटी कि कितना ये गाड़ी यहाँ पर जी बी डब्ल्यू पास कर रही है और पेलोड अपने को क्या मिलेगा। पेलोड का मतलब है कि कितना ये गाड़ी हमारा माल लेकर जा पाएगी, और डेंसिटी, वॉल्यूम डेंसिटी, क्योंकि एक गाड़ी अगर COLD STORAGE बना रहे हैं हम तो यहाँ पर COLD STORAGE में हमने क्या स्टेबल व्हील बेस मिल जाएगा, ग्राउंड क्लियरेंस अपने को ज़्यादा बेहतर मिल पाएगी, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हम कंसीडर कर लेते हैं। बात कर लेते हैं यहाँ पर टेम्परेचर रेंज की, व्हीकल कौन सा है और टेम्परेचर यहाँ पर क्या रहेगा। इंसुलेशन वैन हम ले सकते हैं, फ्रीज़र वैन हम बना सकते हैं, सेमी फ्रीज़र वैन बना सकते हैं, चिलर वैन्स बना सकते हैं। रेफ्रिजरेटर trucks में यहाँ पर हम राइट टेम्परेचर लॉन्ग जर्नी के लिए, तो वहाँ पे अपने को यहाँ पर सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि टेम्परेचर मेंटेन करना। छोटी-छोटी बातों का यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छे से ध्यान रखना पड़ता है। जो आप यहाँ पर गुड्स कैरी कर रहे हैं वो आप यहाँ पर प्रिजर्व कर सकते हैं और अपना कॉस्ट है, जो ट्रिप कॉस्ट है यहाँ पर COLD STORAGE BUSSINESS में उसको ज़्यादा सेव कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर डिस्टेंस एंड ड्रॉप फ्रीक्वेंसी की। शॉर्ट डिस्टेंस डिलीवरी के लिए रेफ्रिजरेटेड वैन्स हैं, लॉन्ग डिस्टेंस डिलीवरीज के लिए रेफ्रिजरेटेड trucks यहाँ पर रखे होते हैं। मोर ड्रॉप फ्रीक्वेंसीज के लिए trucks vans with lower temperature than required यहाँ पर रखे जाते हैं। इसमें क्या होता है जनरली देखो, हम कुछ गाड़ियाँ सिटी टू सिटी चलाते हैं, कुछ स्टेट टू स्टेट चलाते हैं या ऑल ओवर इंडिया चलाते हैं, उस हिसाब से यहाँ पर डिस्टेंस एंड ड्रॉप फ्रीक्वेंसी यहाँ पर देखी जाती है। फ्यूल एफिशिएंसी का नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है। इसमें यहाँ पर आप सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि भैया जो हम गाड़ी चला रहे हैं उसमें आपको रेफ्रिजरेटर TRUCK है, फ्यूल कंजप्शन कितनी है, हायर है ड्यू टू कूलिंग यूनिट, क्योंकि पीछे कूलिंग यूनिट लगी होती है, कूलिंग यूनिट के कारण यहाँ पर ऑब्वियस है कि फ्यूल कंजप्शन है वो ज़्यादा रहेगी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है रेफ्रिजरेटर TRUCK में कि फ्यूल एफिशिएंसी आपको यहाँ पर बेस्ट माइलेज ये गाड़ी यहाँ पर दे पाए। Insulation and power and compression requirement की बात करें तो यहाँ पर जो कंप्रेसर लगता है क्रूशियल पार्ट यहाँ पर फ्रिज वैन में यहाँ पर हो जाता है। तो आपको यहाँ पर एक अच्छी पावर और लॉन्ग लास्ट पावर और साथ में जो फूड या हम कोई भी आपका रेफ्रिजरेशन में जो सामान रखा है वो लॉन्ग समय तक यहाँ पर फ्रेश रहे, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर इंसुलेशन में, पावर में और कंजप्शन रिक्वायरमेंट में यहाँ पर आ जाती है। बात कर लेते हैं यहाँ पर customization according to industry and type of goods, किस तरह से आप यहाँ पर अपनी व्हीकल को यहाँ पर अच्छे तरह से यहाँ पर पेरिशेबल कर सकते हो। तो जो फ्रिज आइटम्स आपके पास आने वाली हैं उसको आप कैसे हाइजीन क्वालिटी यहाँ पर मेंटेन कर सकते हो। एफएमसीजी गुड्स हैं, यहाँ पर आपको स्पेस मोर ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस चाहिए, डायमेंशंस व्हीकल्स की बहुत ज़्यादा अच्छी चाहिए ताकि वो उसी हिसाब से यहाँ पर आप जो रेफ्रिजरेशन बना रहे हैं उस हिसाब से यहाँ पर आप बना सकते हैं। और फ्रोजन गुड्स की बात करें तो यहाँ पर जैसे आइसक्रीम होगी तो उस तरह की व्हीकल बॉडी जो बनती है वो काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेशन उस हिसाब से यहाँ पर आप करवा सकते हैं। Considering Tata Motors commercial vehicle refrigeration for higher payload cold storage business, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको आगे मिल जाते हैं, जैसे वाइड ऑपरेटिंग टेम्परेचर रेंज मिल जाती है, multi power mode refrigeration unit मिल जाती है, बेटर इंसुलेशन मिल जाती है, पेलोड का एक बहुत बड़ा एडवांटेज आपको यहाँ पर साथ मिल जाता है, हाई स्ट्रेंथ है, मजबूती आपको यहाँ पर वो मिल जाती है। और दूसरी बात है लाइट वेट, लाइट वेट से क्या है, जो आपका पेलोड है वो गाड़ी यहाँ पर ज़्यादा लेकर जाएगी। और यहाँ पर बात कर लेते हैं जैसे छोटी गाड़ियाँ हैं, कंसीडर कर लेते हैं Tata Ace lower payload cold storage business के लिए सिटी टू सिटी यहाँ पर अगर आपने चलना है, इंसुलेटेड कंटेनर्स आप बना सकते हो, मिनी रेफ्रिजरेटर यहाँ पर, और लोडिंग कैपेसिटी यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आप रख सकते हो, इजी कंट्रोल है, बिल्कुल ड्यूरेबिलिटी है, ग्राउंड क्लियरेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है। तंग रास्तों में, छोटे शहरों में जो भीड़ वाले शहर हैं, पुराने शहर बने हुए हैं, उस, उसमें ये गाड़ी बिल्कुल झटाक से यहाँ पर अंदर जा जाती है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छी हैं tata motorz के। अगर आप ये यहाँ पर और कुछ डिटेल्स जानकारी चाहिए तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर लिंक्स दे रहा हूँ, उस पर आप क्लिक कर कर tata motorz के जो और प्रोडक्ट्स हैं रेफ्रिजरेशन के बारे में वहाँ से आप जानकारी ले सकते हो। मैं मिलता हूँ आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।